अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं काजी अंसर, आप देख रहे हैं मेरा channel MrBanker। Thanks for watching this video. जब भी कोई इंडिविजुअल default करता है तो मुतलका बैंक स्टेट बैंक को रिपोर्ट कर देता है। स्टेट बैंक एक डेटाबेस मेंटेन करता है जिसको ई सी आई बी कहा जाता है। उसमें दो साल तक उस डिफ़ॉल्टर का रिकॉर्ड रहता है और किसी भी दूसरे बैंक से जब वो लोन लेने जाता है तो ई सी आई बी के थ्रू उस बैंक को पता लग जाता है कि ये बंदे ने कब और किस बैंक से default किया था और अगले दो साल तक उसकी ई सी आई बी में ये status शो हो रहा होता है, इसलिए किसी भी बैंक से वो लोन हासिल नहीं कर सकता। लेकिन जब country default करता है तो उसका status कुछ डिफरेंट होता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेज में कुछ सेवियर कंडीशंस होती हैं। उस बारे में हम डिस्कस करेंगे कि Pakistan खुदा न खास्ता अगर default कर जाता है तो क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। तो Pakistan की जो सिचुएशन है, पहले मैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता दूं कि Pakistan में जैसे ही नई गवर्नमेंट आई उस वक्त डॉलर जो था वन सेवेंटी एट रुपीज़ का एक था, अब दो सौ चालीस रुपये का हो चुका है, यानी तकरीबन सिक्सटी टू रुपीज़ का गैप आ चुका है। आपके सामने ग्राफ शो हो रहा है जिसमें ये नज़र आ रहा है। Bloomberg ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है जिसमें नौ ममालिक को शामिल किया गया है जो कि हाई रिस्क पर हैं default करने के, और Pakistan का अनफॉर्चुनेटली इसमें चौथा नंबर है। जो डॉलर की मौजूदा कीमत है वो दो सौ उनतालीस इशारिया सैंतीस रुपये हो चुकी है। ये जुलाई उनतीस के रिज़ल्ट हैं हमारे पास, स्टेट बैंक के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ये लिए गए हैं और जुम्मा जो आखिरी दिन था, वर्किंग डे था लास्ट वीक का, उसके ये रिज़ल्ट्स हैं। और जो हमारे पास फॉरेन रिजर्व्स हैं स्टेट बैंक के पास डॉलर की सूरत में वो चौदह इशारिया इकतालीस बिलियन डॉलर हैं, जिसमें से कमर्शियल बैंक्स के सिक्स बिलियन डॉलर से कुछ ज़ायद हैं और बाकी जो आठ बिलियन डॉलर हैं वो Pakistan के फॉरेन रिजर्व्स हैं। तो इसके अलावा Pakistan के पास 3.8 बिलियन डॉलर के गोल्ड रिजर्व्स भी हैं और इन केस के Pakistan को गोल्ड रिजर्व्स प्लेज कराकर उनके अगेंस्ट डॉलर लेने की ज़रूरत पड़ जाती है तो three point four, three point eight billion dollar के गोल्ड रिजर्व भी हमारे पास मौजूद हैं। 24 जून को Pakistan को 2.3 बिलियन डॉलर चाइना से भी मौसूल हुए, लेकिन उसका भी खातिर ख्वाह इम्पैक्ट नहीं पड़ा और अब Pakistan जो है आईएमएफ की तरफ देख रहा है और इवन आर्मी चीफ ने भी आ, अमेरिका से रिक्वेस्ट की है कि वो आईएमएफ को थोड़ा सा प्रेशराइज़ करे ताकि जो डॉलर्स हैं वो जल्दी Pakistan के पास आ जाएं, वरना Pakistan की जो हालत है वो बहुत सेवियर है। पीएसओ के हवाले से भी एक सोशल मीडिया में न्यूज़ आ रही है कि उसकी एलसी ओपन नहीं हो रही, जिसकी वजह से हमारे पास तेल तेल की जो इम्पोर्ट्स हैं उनके डिले होने का भी ख़तरा है। तो जो कॉन्सिक्वेंसेज अराइज हो सकते हैं अब वो हम उनकी तरफ चलते हैं। रिसेंटली श्रीलंका की मिसाल हमारे सामने है कि वहाँ पर कैसे मुआशी और समाजी मसाइल हुए जिसकी वजह से हुकूमत का तख्ता भी अवाम ने उलट दिया और जो सदर थे उनको मुल्क छोड़ना पड़ गया। तो जो default होने की कंडीशन है उसमें क्या कॉन्सिक्वेंसेज अराइज हो सकते हैं उसके बारे में हम थोड़ी बात कर लेते हैं। एक तो trade barriers लग सकती हैं Pakistan पर, जिन ममालिक के साथ Pakistan का लोन का लेन देन है, पैसे देने हैं, उनके साथ ट्रेड क्लोज हो सकती है। Pakistan की जो इंपोर्ट्स हैं वो बंद हो सकती हैं, जिसमें नेसेसिटीज़ भी शामिल हैं, जैसे Pakistan गंदम बाहर से इंपोर्ट करता है या oil products import करता है। अगर ये Pakistan को नहीं मिलती तो इकोनॉमी का पहिया जाम हो सकता है, गाड़ियाँ बंद हो सकती हैं और ऑफिसेज बंद हो सकते हैं। और आप जानते हैं कि Pakistan में जो बिजली प्रोड्यूस होती है वो भी तेल पर प्रोड्यूस होती है, जिसकी वजह से बिजली का शॉर्टफॉल बढ़ सकता है, जिसकी वजह से Pakistan में लोड शेडिंग में इजाफा हो सकता है, कारखाने बंद हो सकते हैं और ऑफिसेज बंद हो सकते हैं, जिसकी वजह से unemployment का भी बे इंतहा ख़दशा है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास सैलरीज देने के लिए भी पैसे नहीं होंगे और क्योंकि बाहर से गवर्नमेंट को किसी किस्म की उम्मीद नहीं होगी कि कोई कंट्री उनकी हेल्प करेगा, उनको लोन देगा, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक उनको लोन देंगे, जिसकी वजह से गवर्नमेंट के पास सैलरीज देने के पैसे नहीं होंगे। इस वजह से unemployment का अंदेशा है। और प्राइवेट सेक्टर पर जब एनर्जी के क्राइसिस आएंगे तो प्राइवेट सेक्टर में भी unemployment बढ़ने का अंदेशा होगा। Pakistan की मईशत ठप हो सकती है इन केस Pakistan अगर default कर सकता है। Pakistan को फिर कंप्रोमाइज़ करने पड़ सकते हैं अपने एसेट्स पर, और पहले ही पीडीएम की गवर्नमेंट ने एसेट्स जो हैं वो फॉर सेल कर दिए हैं, गल्फ़ कंट्रीज इसमें परचेजिंग के लिए इंटरेस्ट ले रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा अहम मसला ये हो सकता है कि Pakistan को अपने nuclear assets को भी सेक्रीफाइस करना पड़ सकता है, क्योंकि जब default करता है मुल्क तो फिर इंतहाई स्टेप उठाने पड़ सकते हैं। इसी तरह मुल्क में मुआशी, समाजी, सियासी अफरा तफरी का सामना करना पड़ सकता है, यानी एक कंप्लीट ब्लैकआउट हो सकता है अगर Pakistan default करता है। तो मौजूदा हुकूमत को खुदारा होश के नाखून लेने चाहिए। जो भी पॉलिसीज़ इन्होंने अडॉप्ट की हुई हैं वो सरासर नुकसान में जा रही हैं। Pakistan जो है वो default की तरफ तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। चौथे नंबर पर Bloomberg जो इंटरनेशनल जरीदा है उनके मुताबिक चौथे नंबर पर Pakistan इस वक्त स्टैंड कर रहा है default करने की तरफ। तो गवर्नमेंट को इस चीज़ को सीरियस लेना चाहिए। डेली बेसिस पर हम देख रहे हैं कि डॉलर गिरावट का, डॉलर के मुकाबले पाक रुपी गिरावट का शिकार है। तो ऐसी सूरत हाल रही तो Pakistan के पास पहले ही हम देख रहे हैं कि फॉरेन रिजर्व जो हैं फॉरेन करेंसी में जो मौजूद हैं वो सिर्फ डेढ़ महीने की हमारी इंपोर्ट बिल का मुतबादिल हैं, यानी हमारी पाँच छः बिलियन डॉलर की इंपोर्ट्स हैं, तो उनकी अदायगी के लिए ये डॉलर जो हैं वो सफिशेंट हैं। हालांकि तीन महीने के ज़रिए मुबादला होने चाहिए ज़ख़ैर। और इसके अलावा जो एक गलत स्टेप गवर्नमेंट ने लिया है वो ये कि लग्जरियस आइटम पर मई में पाबंदी लगा दी गई थी, अब वो पाबंदी भी उठा दी गई है। यानी लग्जरियस आइटम्स भी Pakistan में इंपोर्ट किए जा सकते हैं जिसके अगेंस्ट डॉलर का आउटफ्लो होगा। और सुनने में आ रहा है कि एक शाहीन सहबाई साहब ने एक रिपोर्ट दी है कि Pakistan से सैकड़ों बैग्स डॉलर के भरे हुए Pakistan से बाहर भेजे गए हैं और दुबई में जो Pakistan है वो दुनिया का आठवां मुल्क बन चुका है जिन्होंने रियल एस्टेट में और दीगर सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट की है। तो ये जो इंडिकेटर्स हैं ये बहुत खौफनाक हैं, इनके दूरस नताइज हो सकते हैं। इससे पहले ही गवर्नमेंट को स्टेप लेना चाहिए ताकि हमारा मुल्क default से बच जाए। अल्लाह से ये दुआ है कि Pakistan को आ, सलामत रखे और बैंकक्रप्सी से default होने से बचाए। Hopefully you like this informative video. शुक्रिया, अल्लाह।